How to fix Samsung M21 camera app not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है सैमसंग के डिवाइस में camera app not working problem solve कैसे कर सकते हैं। तो ये जो दोस्तों आपका कैमरा ऐप है यहाँ पे, ठीक है, अगर दोस्तों ये जो ऐप है काम नहीं कर रहा है, ठीक है, मिसबिहेव कर रहा है या भी कुछ भी प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो आप इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो सॉल्यूशन करने के लिए दोस्तों वीडियो अंत तक देखना होगा। वीडियो में जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ सॉल्यूशन, वही आपको फॉलो करना है अपने मोबाइल पे भी और अपना प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले करना क्या होगा, अगर आपका जो कैमरा ऐप है काम नहीं कर रहा है तो उसको दोस्तों हम बेसिकली अपडेट तो नहीं कर सकते, ठीक है, उसको हम अपडेट नहीं कर सकते क्योंकि उसका जो ऐप है वो आपको प्ले स्टोर में अवेलेबल नहीं मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों सिस्टम में अब अपडेट करने का ऑप्शन भी नहीं है, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, आपको ऐप्स के अंदर पे जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है, कैमरा पर क्लिक करना है, फोर्स स्टॉप कर देना है, ओके करके स्टोरेज पर जाए। स्टोरेज पर जाने के बाद इसका डेटा को एक बार क्लियर कर दीजिए, ठीक है, ओके करके क्लियर डेटा कर दीजिए यहाँ पे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको परमिशंस मिलेगा, तो सारे जो परमिशंस है दोस्तों आपको एक एक करके अलाउ कर देना है, ठीक है, इस तरीके से अलाउ होना चाहिए। तो सारे परमिशन जो है अलाउ करें। उसके बाद दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट करके चेक करके देखिए प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर दोस्तों आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना होगा, आप दोस्तों यहाँ पे बैक कीजिए। बैक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे जनरल मैनेजमेंट का, उसमें जाके रीसेट पर क्लिक करें। रीसेट पर क्लिक करने के बाद रीसेट ऑल सेटिंग पर जाए एंड एंड सारे सेटिंग को ही एक बार रीसेट करके देखिए। रीसेट सेटिंग पर क्लिक करें, पासवर्ड पैटर्न जो भी है भर दीजिए और सारे सेटिंग को एक बार रीसेट कीजिए। सारे सेटिंग रीसेट करने के बाद दोस्तों प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो चेक करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो दोस्तों ठीक है, अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम आते हैं तो आपको करना क्या होगा। तो नेक्स्ट सॉल्यूशन की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट सॉल्यूशन पे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट करना है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक करें, डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक कीजिए। वहाँ पे सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं हुआ है तो अपडेट हो जाएगा, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों चेक करके देखिए कैमरा का जो ऐप है अच्छे से काम भी करेगा, प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.